हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सबको आसानी से समझाने वाला हूं ग्रह। तो भाई साहब, ग्रह को समझने के लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो को ध्यान से देखना होगा। गाइस यहां पर आप सब देख पा रहे हैं ग्रह। ओके, ग्रह को इंग्लिश में कहते हैं प्लैनेट। यहां तक आपको आसानी से आ गया होगा। आगे मैंने लिख रखा है क्या, तो देखिए, तारों के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड ग्रह कहलाते हैं। आपको अभी भी नहीं आया होगा। गाइज कह रहा है कि तारों के चारों तरफ। अब बात ये आ जाता है कि आखिर ये तारा होता क्या है। तो मैं आपको सिंपल शब्दों में ये कहना चाहता हूं कि आपने कभी सूर्य देखा है? जी हाँ, आप सब प्रतिदिन देखते होंगे सूर्य को। और सूर्य हमारा क्या है? तारा है। और गाइज सूर्य ही नहीं, हमारे आकाश में बहुत सारे तारे हैं, ठीक है। तो गाइज तारा को आपको सिंपल शब्द में परिभाषा याद रखना है कि जिससे प्रकाश निकलता है उसे हम कहेंगे तारा। तो भाई साहब मैंने यहाँ पर क्या लिख रखा है कि तारों के चारों तरफ, जी हाँ साथियों, तारों के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड। गाइज खगोलीय पिंड कहने का मतलब आकाश वाले कोई भी चीज, ठीक है। तो गाइज खगोलीय पिंड को ही हम क्या कहेंगे? गाइज ग्रह कहलाते हैं। गाइज यहां पर आप आसानी से समझिए, आपके सामने ये रहा सूर्य, और सूर्य हमारा क्या है? तारा है। तारा क्यों है? क्योंकि इससे प्रकाश निकलता है। ओके गाइज, इसके चारों तरफ इससे छोटे छोटे और भी तारे हैं, तो उन सभी के चारों तरफ घूरने वाले खगोलीय पिंड, खगोलीय पिंड कहने का मतलब आकाश वाले वस्तुएं। तो भाई साहब ये रहे सूर्य, सूर्य हमारे तारा हैं, और इसके चारों तरफ घूरने वाले आकाश वाले वस्तुएं गाइस ग्रह कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर परिभाषा यही लिखा हुआ है, आप समझ सकते हैं आसानी से है कि तारों के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड यानी आकाश वाले वस्तुएं ग्रह कहलाते हैं। तो अब आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि ग्रह हमारे कितने हैं। तो यहाँ पर आप गौर कीजिए, आप सबको यहाँ पर आसानी से दिख भी रहा होगा आठ ग्रह हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको हम जूम करते हैं, आपको दिखलाते हैं। ये चीज आपको दिख रहा होगा आठ ग्रह हैं, और यहाँ पर आपको दिख रहा है बुध। भाई साहब आप ये चीज ख्याल रखिए कि बुध जो है वो सबसे नजदीक वाला ग्रह है, मतलब सूर्य के सबसे नजदीक, सबसे सिंपल भाषा में कहा जाए भीरू, सबसे भीरू क्या है? बुध है, ठीक है। और इसके बाद हमारा आ जाता है शुक्र।
बुध, शुक्र, इसके बाद पृथ्वी तीसरे नंबर पर हम हैं, ठीक है। मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। गाइस यूरेनस को कहते हैं वरुण और नेपच्यून को कहते हैं अरुण। तो ये चीज आप आसानी से ख्याल रखिएगा। गाइस आप, हम और कौन से ग्रह पर हैं? हम यहाँ पर पृथ्वी पर है और पृथ्वी हमारा तीसरे नंबर पर है। ओके, तो हमारे कितने ग्रह हैं? तो भाई साहब आपको ख्याल रखना है कि हमारे आठ ग्रह हैं। ओके, और गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, ये जो बुध यहाँ पर दिख रहा है, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये सभी क्या हैं? ये सब आंतरिक ग्रह हैं। जी हाँ साथियों, ये सब क्या हैं? आंतरिक ग्रह हैं। क्यों गाइज? ये सब के सब क्या है? नजदीक हैं, इसलिए इसे हम आंतरिक ग्रह कहते हैं। और गाइज आंतरिक ग्रह कहने का मतलब ये है कि ये अंदर की ओर हैं, ठीक है। तो ये चीज आप समझ सकते हैं। और इसके बाद बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, ये सब क्या है? बाह्य ग्रह हैं। बाह्य ग्रह कहने का मतलब ये सब सब के सब बाहरी हैं, ठीक है। तो भाई साहब आप इजी वे में समझ सकते हैं, जो नजदीक होगा उसे आंतरिक ग्रह और जो दूर होगा उसे बाह्य ग्रह। तो भाई साहब मैं आज की इस वीडियो में ग्रह आपको बताया हूं और ग्रह के बारे में जो भी मैं बताया हूं वो आपको समझ में आया कि नहीं आया। अगर आपको ग्रह के बारे में अभी भी कोई डाउट है तो नीचे लिखना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।